दोस्तों, Piping And Mechanical Gyan में आपका तहे दिल से स्वागत है। आज के इस वीडियो में जानेंगे, जब आप विदेश या अपने देश में रिगिंग जॉब के लिए जब interview देने जाते हैं तो क्या सवाल पूछा जाता है। सबसे पहले आपके मन का बात बताना चाहता हूँ। जो लोग अक्सर पहली बार interview देने जाते हैं उनके मन में यह सवाल रहता है कि मुझे सब काम आता है, मुझे रिगिंग टूल्स या इक्विपमेंट का नाम भी आता है और मैं पूरा काम भी कर सकता हूँ, लेकिन मुझे इंग्लिश बोलने नहीं आता है तो मैं interview कैसे दूंगा। तो यह बात अपने मन से निकाल दो कि आपको इंग्लिश बोलने नहीं आता है, क्योंकि जब भी क्लाइंट विदेश से आता है interview लेने के लिए, अगर उसको हिंदी बोलने नहीं आता है तो अपने पास किसी को रखता है हिंदी में सवाल जवाब करने के लिए। तो आप कॉन्फिडेंस के साथ होकर interview दे सकते हैं। अगर आपको 10 से 15 परसेंट इंग्लिश आती है तो बेटर है। और आप पहली बार विदेश जाना चाहते हैं तो 3 से 4 महीने का शटडाउन होता है, आप उसमें जाइए, क्योंकि जिससे विदेश का एक्सपीरियंस नहीं रहता है क्लाइंट उसका सैलरी कम लगाता है और शटडाउन में जाने के लिए पैसा भी कम भरना पड़ता है। तो आइए जानते हैं interview में क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, आपका नाम और एड्रेस पूछा जाएगा पासपोर्ट वेरिफिकेशन के लिए। आंसर, तो आप अपने पासपोर्ट के हिसाब से नाम और पता पूरा याद रखिए। आपका पासपोर्ट कब बनाया गया है और पासपोर्ट कब एक्सपायरी होने वाला है, ये सब पासपोर्ट का डिटेल आपको याद रखना होगा। क्वेश्चन नंबर टू, आपके एक्सपीरियंस के बारे में पूछा जाएगा। आप कितना साल काम किए हैं और कौन-कौन से कंपनी में काम किए हैं और किस चीज़ का काम आप करते हैं। आपका सीवी सर्टिफिकेट होता है जो आपने बनवाए रहते हैं, उसका वेरिफिकेशन के लिए यह सब पूछा जाता है। यह सर्टिफिकेट ओरिजिनल है या डुप्लीकेट है, यह सब पता लगाने के लिए। आंसर, आपका रिज्यूम या सीवी और सर्टिफिकेट जो होता है उसमें दिन, तारीख, तिथि के हिसाब से याद रखिए कि आप कौन-कौन से कंपनी में कहाँ काम किए हैं। डेट के अनुसार आप जवाब दीजिए ताकि पता चले यह सर्टिफिकेट ओरिजिनल है। क्लाइंट आपसे अगला क्वेश्चन पूछ सकता है, rigger ka kam kya hota hai? उत्तर में बताना है, rigger manufacturing plants, shipyard, logging yards, construction site पर भारी बोझ को एक जगह से दूसरे जगह शिफ्ट करने, बांधने, जोड़ तोड़ करने में विशेषज्ञ होते हैं और सामान को सीलिंग के जरिए हुक में फंसाकर सामान का एंगल पैरेलल में है कि नहीं चेक करके Crane operator को सिग्नल के द्वारा बताते हैं। क्लाइंट नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ सकता है, रिगिंग load capacity यानी सामान को इधर उधर करने के लिए उसकी भार दक्षता के हिसाब से कौन से लेवल के rigger होते हैं। उत्तर में बताना है, लेवल थ्री बीस टन तक के लोड को लिफ्ट करा सकता है। लेवल टू बीस टन से चालीस टन तक के लोड को लिफ्ट यानी उठा सकता है। Rigger वन चालीस टन के ऊपर के लोड को लिफ्ट करा सकता है। क्वेश्चन पूछ सकता है, रिगिंग और लिफ्टिंग क्या होता है? आंसर में बता सकते हैं कि rigger की एक टीम एक क्रेन या ब्लॉक और टैकल के साथ वस्तुओं को उठाने, रोल करने, स्लाइड करने या उठाने के लिए आवश्यक रोलिंग उपकरण को डिजाइन और स्थापित करती है। कुछ रिगिंग उपकरण है जैसे कि वायर रस्सी, टर्न टैकल्स, कैलविस, क्रेन के साथ उपयोग किए जाने वाले जैक और सामग्री हैंडलिंग और संरचना स्थानांतरण में अन्य लिफ्टिंग वाले उपकरण।
क्लाइंट अगला क्वेश्चन पूछ सकता है, सीलिंग क्या होता है? उत्तर में बताना है, भार उठाने वाले सीलिंग का उपयोग वस्तुओं को प्रभावी ढंग से और सुरक्षित रूप से उठाने के लिए एक उठाने वाले उपकरण या क्रेन के साथ किया जाता है। सीलिंग में आमतौर पर केबल, चैन, रस्सी, वेविंग सीलिंग होती है और आमतौर पर धातु के उपकरण जैसे हुक, शैकल्स, लिंक्स या रिंग शामिल होते हैं। विभिन्न प्रकार के सीलिंग अलग अलग अनुप्रयोगों के लिए उपयुक्त हैं, जो उसकी संरचना, कार्य के भार, लंबाई, सीलिंग मोड इन सब पर निर्भर करता है। इसके साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ सकता है, सीलिंग कितने टाइप का होता है? उत्तर में बताना है, सीलिंग तीन प्रकार का होता है, wire rope sling, chain sling, synthetic या नायलॉन वेविंग सीलिंग। अगला क्वेश्चन इन तीनों के बारे में पूछ सकता है। तो आइए जानते हैं वायर रोप सीलिंग कितने प्रकार का होता है। वायर रोप सीलिंग अनेक प्रकार का होता है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। इसको एफ एस डब्ल्यू आर यानी फ्लेक्सिबल स्टील वायर रोप के नाम से भी जानते हैं। वायर रोप सीलिंग कैपेसिटी के बारे में भी पूछ सकता है। सीलिंग का कैपेसिटी कैसे निकालते हैं? मान लीजिए बारह एम सीलिंग का load capacity कितना होगा? बारह एम सीलिंग का load capacity one point one five ton या ग्यारह सौ बावन के जी एस डब्ल्यू एल होगा। चैन सीलिंग कितने प्रकार का होता है? चैन सीलिंग भी अनेक प्रकार का होता है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। इसका load capacity जानने के लिए इसको टेस्टेड करके इसमें टैग लगा होता है, जिससे यह पता करते हैं कि यह कितने टन का है। अब जानते हैं वेविंग सीलिंग कितने प्रकार का होता है। वेविंग सीलिंग भी अनेक प्रकार का होता है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। वेविंग सीलिंग का कैपेसिटी पता करने के लिए अगर वर्टिकल स्टैंड पोजीशन में है तो कलर कोड या लाइनिंग के द्वारा पता करते हैं, और बेल्ट में जितना लाइन है उतने टन का बेल्ट होगा और कलर कोड से पता करते हैं। अगर वायलेट कलर का वेविंग सीलिंग है तो एक टन का होगा, ग्रीन कलर का है तो दो टन का होगा, येलो कलर का है तो तीन टन का होगा, ग्रे कलर का है तो चार टन का होगा, रेड कलर का है तो पाँच टन का होगा, ब्राउन कलर का है तो छः टन का होगा, ब्लू कलर का है तो आठ टन का होगा और ऑरेंज दस टन के ऊपर के लिए होता है। अगर डिटेल में जानना चाहते हैं कि wire rope sling, chain sling और वेविंग सीलिंग का कैपेसिटी कैसे निकालते हैं तो मेरा अलग से वीडियो देख सकते हैं। आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वहां से देख सकते हैं। क्लाइंट अगला क्वेश्चन पूछ सकता है, d shackle क्या होता है? उत्तर बताना है, d shackle लोड उठाने के लिए उपकरण होस्ट हुक या सीलिंग के साथ कनेक्शन यानी जोड़कर भार को उठाने के लिए उपयोग किया जाता है। d shackle मुख्यतः दो आकार का होता है, d shackle यानी जिसका आकार डी टाइप का होता हो, दूसरा बो शैकल यानी जिसका आकार धनुषनुमा होता हो। d shackle का कैपेसिटी जानने के लिए उसको ऊपर लिखा रहता है कि यह d shackle कितने टन का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एस डब्ल्यू एल और डब्ल्यू एल एल क्या होता है और इसमें क्या अंतर है? आंसर, एस डब्ल्यू एल यानी safe working load, W L L यानी working load limit. S W L यानी कि लोड का जो वेट होता है, लिफ्टिंग डिवाइस यानी लोड उठाने वाले उपकरण भार को आसानी से उठा सके, जिससे लोड के ऊपर किसी भी तरह का क्रैक या टूटने का खतरा न हो। एस डब्ल्यू एल को एन डब्ल्यू एल यानी कि नॉर्मल वर्किंग लोड भी कहते हैं। अब जानते हैं डब्ल्यू एल एल यानी working load limit safe working load limit ही है, क्योंकि दोनों का कार्य समान ही है, बस सेफ वर्किंग लोड का नाम चेंज करके वर्किंग लोड लिमिट रख दिया गया है। वर्किंग लोड लिमिट को समटाइम रेटेड लोड या रेटेड कैपेसिटी भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्रेन के बारे में पूछ सकता है, क्रेन कितने प्रकार के होते हैं? उत्तर में आठ से दस क्रेन का नाम बता सकते हैं, जैसे floating crane, telescopic crane, crawler crane, rough terrain crane, all terrain crane, truck mounted crane, hammered head crane, bulk handling crane, bridge या over head crane, tower crane. अगला क्वेश्चन पूछ सकता है, क्रेन के parts के नाम बताओ। उत्तर में क्रेन के parts के कुछ नाम बता सकते हैं, जैसे boom, sling, hook block, shackle, outer rigger, counterweight, pulley, web sling, auxiliary hoist, rotex gear इत्यादि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिफ्टिंग के दौरान क्या हजार्ड यानी खतरा हो सकता है? उत्तर में बताना है, सस्पेंडेड लोड यानी क्रेन से उठाए गए लोड के नीचे कोई आता है तो सस्पेंडेड लोड गिर सकता है। डैमेज टूल्स एंड टैकल्स का यूज करने पर फॉलिंग लोड यानी उठाया गया लोड गिर सकता है। क्रेन कोलैप्स हो सकती है। आउटर रिगर का कंडीशन सही नहीं होने पर हैजार्ड हो सकता है। इम्प्रॉपर रिगिंग नहीं किया गया है तो हैजार्ड हो सकता है। इम्प्रॉपर सिग्नलिंग यानी सिग्नल सही नहीं है तो हो सकता है। क्रेन मैकेनिकल फेलियर हो सकता है। सही कैपेसिटी का सीलिंग यूज नहीं करने पर हैजार्ड हो सकता है। क्रेन का स्विंग रेडियस सही नहीं होने पर हैजार्ड हो सकता है। काम के दौरान वेरिफिकेशन के अंदर अनऑथराइज पर्सन का आना भी एक हैजार्ड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रेन लिफ्टिंग के लिए क्या रिक्वायरमेंट होना चाहिए? उत्तर में बता सकते हैं, क्रेन का आउटर रिगर पूरा निकला होना चाहिए, क्रेन का पोजीशन ग्राउंड लेवल पर होना चाहिए, आउटर रिगर के लिए आउटर रिगर पैड का इस्तेमाल करना चाहिए, क्रेन का टायर ग्राउंड लेवल से थोड़ा ऊपर होना चाहिए। सर्टिफाइड रिगर और सर्टिफाइड Crane operator होना चाहिए। क्रेन से लिफ्टिंग करने से पहले चेक लिस्ट के हिसाब से चेक कर लेना चाहिए। क्रेन से लिफ्ट करने से पहले लोड का वेट सेफ वर्किंग लोड के अंडर आता है कि नहीं चेक कर लेना चाहिए। क्रेन का सेफ वर्किंग लोड इंडिकेटर काम कर रहा है कि नहीं चेक कर लेना चाहिए। सेफ्टी डिवाइस को बाईपास नहीं करना चाहिए। वर्किंग रेडियस को बैरिकेडेड करना है, उसके अंदर किसी भी अनऑथराइज पर्सन को नहीं आने देना चाहिए। लिफ्टिंग टूल्स इंस्पेक्टेड होना चाहिए। लिफ्टिंग टूल्स डैमेज यूज नहीं करना चाहिए। क्रिटिकल लिफ्टिंग के लिए lifting plan होना चाहिए। लिफ्टिंग के लिए विंड स्पीड 32 किलोमीटर पर आवर के नीचे होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, लिफ्टिंग और क्रेन एसेसरीज क्या-क्या होते हैं? आंसर में बता सकते हैं, chain sling fitting, chain sling, eye bolts, hooks, lifting magnets, multi leg webbing या chain sling, round sling, shackles, wire rope sling, plate lifting clamp. Next question है, पी डब्ल्यू ए डबल एस क्या होता है? आंसर है, पी डब्ल्यू ए डबल एस यानी कि प्रॉक्सिमेटली वार्निंग अलार्म सिस्टम। यह हैवी इक्विपमेंट में लगा होता है, जैसे कि बुलडोजर, एक्सकेवेटर। जब भी कोई पर्सन पाँच मीटर की दूरी पर होता है तो यह अलार्म देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रेन में एल एम आई या आर सी एल क्या होता है? आंसर देना है, एल एम आई यानी कि लोड मूवमेंट इंडिकेटर, इसका दूसरा नाम है R C L, rated capacity limiter. जब भी क्रेन ओवरलोड कंडीशन या ओवर होस्ट कंडीशन में लोड को उठाता है तो Crane operator को वार्म यानी चेतावनी देता है, जिससे कि पर्सनल इफेक्ट या इक्विपमेंट डैमेज ना हो। Load movement indicator crane operator को वार्म करता है। अगला क्वेश्चन है, लोड चार्ट क्या होता है? आंसर, प्रत्येक क्रेन में एक लोड चार्ट होता है जो संक्षेप में क्रेन की क्षमताओं को निर्दिष्ट करता है। क्रेन से लिफ्टिंग के दौरान लोड को कितने बूम एंगल और कितने रेडियस में उठाना है यह बताता है। अगला क्वेश्चन है, वर्किंग रेडियस क्या होता है? उत्तर बता सकते हैं, वर्किंग रेडियस यानी कि मैक्सिमम डिस्टेंस होता है जहां पर क्रेन का बूम किसी भी लोड को उठाने या उतारने के लिए पहुंचता है तो उसे मैक्सिमम डिस्टेंस की वर्किंग रेडियस कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, टेंडम लिफ्टिंग क्या होता है? आंसर, जब भी किसी भी लोड को उठाने के लिए दो क्रेन का उपयोग किया जाता है तो उसे टेंडम लिफ्टिंग कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसा कौन सा डिवाइस है जो इंडिकेट करता है कि क्रेन का बूम एंगल कितना है?
आंसर, बूम एंगल इंडिकेटर, जो इंडिकेट करता है कि बूम का एंगल कितना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रेन से लिफ्टिंग के दौरान कितनी विंड स्पीड अलाउ होती है? आंसर, लिफ्टिंग एक्टिविटी के लिए विंड स्पीड 32 किलोमीटर पर आवर यानी कि 20 माइल्स पर आवर या 8.998 मीटर पर सेकेंड से नीचे अलाउ होती है। अगला क्वेश्चन है, वर्किंग एट हाइट पर काम करने के लिए अधिकतम विंड स्पीड कितना होता है? आंसर, 23 माइल पर आवर से ज़्यादा पर काम नहीं कर सकते। और आज मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, आपने हो सकता है सब्सक्राइब भी कर लिया हो, घंटी भी बजा दी हो, लेकिन अपने तीन चार दोस्तों को कम से कम फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर करें कि वो भी बेल आइकन को प्रेस करें और वहां तक ये नोटिफिकेशन जा सके। अगर मेरे वीडियो से मदद होती हो तो हर बार मेरे रिक्वेस्ट किए बिना लाइक कर दिया करिए। मेरा वीडियो देखने के लिए आपको तहे दिल से प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद।